Very good morning to all of you. Today we are going to discuss about various types of welding. तो कौन-कौन से welding के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहली जो है वो है forge welding. दूसरे नंबर पर हम डिस्कस करेंगे gas welding को। Then we will discuss electric arc welding, spot welding, seam welding, thermit welding, then MIG welding, carbon dioxide MIG welding and plasma arc welding. तो इन सब जो वेल्डिंग्स हैं हम इनको आज डिटेल में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ में इनके प्रॉज एंड कॉन्स क्या हैं वो भी हम साथ ही साथ डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो आप पूरा वीडियो देखिएगा एंड तक, और कुछ भी समझ में नहीं आए तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Vinod Verma चैनल को और बेल आइकन को दबाइए ताकि आप तक पहुंचे सभी लेटेस्ट टेक्निकल और इन्फॉर्मेटिव वीडियो सर्वश्रेष्ठ ऑडियो और वीडियो क्वालिटी में।
तो जो सबसे पहले टाइप की welding है वो है forge welding. तो forge welding क्या होता है, आप लोगों ने जो लोहार देखे हैं, जो आपने देखा सड़क के किनारे पर कई सारी चीजें बनाते हैं लोहे की, वो लोग जो welding यूज करते हैं वो होती है forge welding. तो इसमें क्या करते हैं, this welding is done by blacksmith. In this two dissimilar material pieces are heated up up to a plastic stage in the furnace. Then it is hammered so that the homogeneous mixture is formed at the joints. तो हम लोग क्या करते हैं, जो भी दो मटेरियल आपको ज्वाइन करने हैं, मान लीजिए दो लोहे के पीसेज हैं, तो आप उनको पहले क्या है फर्नेस में हीट करते हैं। तो उनके पास एक भट्टी होती है, उसमें वो उसको हीट अप करते हैं और वो प्लास्टिक स्टेज तक गर्म हो जाता है, यानी मेल्ट नहीं कराना है उसको, सिर्फ प्लास्टिक स्टेज तक गर्म करना है। और उसके बाद हम क्या करते हैं, उन दोनों को पास में रख के और ऊपर से हैमर करते हैं। तो जब हम उनके साथ हैमर मारते हैं तो जो दोनों का जॉइंट है वहां पर क्या होता है, एक होमोजीनियस मिक्सचर बन जाता है उन दोनों मटेरियल्स का, और वही welding का काम करता है। उनमें इंटरमोलिकुलर जो होता है बॉन्डिंग बन जाती है। और इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है कि दोनों सरफेसेस आपकी welding करने से पहले क्लीन होनी चाहिए। तो जब भी आप इसको फर्नेस में रखें उससे पहले कोई भी ग्रीसी मटेरियल है या कोई भी फॉरेन एलिमेंट उस पर लगा हुआ है तो उसको अच्छे से साफ कर दीजिए, उसके बाद ही उसको गर्म करिए। और इससे जो चीज बनती है वो बहुत ही अच्छी स्ट्रांग बनती है और काफी चीप रहती है। तो ये इसके फायदे हैं। So the next type of welding is gas welding. तो gas welding में हम क्या करते हैं, gas welding में हम लोग गैस फ्लेम यूज करते हैं to raise the temperature of metals to be joined. तो पहले हमने देखा था forge welding में हम लोगों ने फर्नेस यूज किया था, लेकिन gas welding में हम गैस यूज करते हैं और गैस से हम लोग जो टेम्परेचर राइज करते हैं और उसको इतना हीटअप करते हैं कि वो मोल्टन स्टेट तक आ जाए। तो जहां पर भी ज्वाइनिंग होनी है वो दोनों पीसेस क्या होते हैं, मोल्टन स्टेज तक आ जाते हैं और वो गर्म होने के कारण एक दूसरे में फ्लो होने लगते हैं। और फ्लो होने के बाद वजह से क्या होता है, वो एक पूल बना लेते हैं वहां पर, जो कि सॉलिडिफाई होने पर एक welding के रूप में हमें मिलता है। कई बार हम लोग we can use filler metal can be added in such kind of moulding metals, और हम साथ में फिलर मेटल जो होती है रॉड के रूप में वो भी हम साथ में काम में लेते हैं, जिससे कि जो पूल में यदि मटेरियल कम है तो वहां पर वो उसका, अ, फिलिंग का काम कर देगा। और इस तरीके से हम लोग इस तरह gas welding को बनाते हैं। अब बात आती है कि gas welding में हम गैस कौन सी यूज लेते हैं। तो देखिए बहुत तरह की गैसेस डिफरेंट अलग-अलग कॉम्बिनेशन से हम काम में लेते हैं, लेकिन जो सबसे ज्यादा यूज ली जाती है वो होती है ऑक्सी एसिटिलीन gas welding. तो हम इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे आने वाले चैप्टर्स में। तो अभी हम नेक्स्ट welding के बारे में डिस्कस करते हैं।
थर्ड टाइप की जो welding होती है वो होती है आर्क welding. तो आर्क welding में क्या होता है, हम लोग इलेक्ट्रिक करंट यूज करते हैं टू प्रोड्यूस एन आर्क। और इलेक्ट्रिक करंट दोनों टाइप का हो सकता है, एसी हो सकता है या डीसी हो सकता है। तो हम क्या करते हैं, हमारे जो जॉब होता है, वर्क पीस होता है, उसको हम लोग एक इलेक्ट्रोड बना देते हैं। साथ ही साथ में जो हमारा दूसरा एंड होता है जिससे हम welding करने वाले हैं, वहां पर हम क्या करते हैं, एक इलेक्ट्रोड हम लोग होल्ड करते हैं जो कि फिलर मटेरियल के रूप में काम करता है। वो जो इलेक्ट्रोड होता है वो बेयर भी हो सकता है और वो फ्लक्स कोटेड भी हो सकता है। तो डिपेंड करता है कि हम किस तरह की एप्लीकेशन के लिए काम कर रहे हैं। तो हम ये दोनों इलेक्ट्रोड को जब नजदीक लाते हैं तो वहां पर क्या होता है, जो एयर होती है बीच में वो क्या होती है, आयोनाइज हो जाती है और वहां पर एक इलेक्ट्रिक आर्क प्रोड्यूस होता है। और ये आर्क इतना हाई टेम्परेचर प्रोड्यूस करता है कि जो आपका मेटल होता है, मेटल का सरफेस होता है, वो क्या होता है, वो वहां से मोल्टन स्टेट में आने लगता है और बहुत रैपिड होता है। तो इस वजह से क्या होता है, वहां पर वापस से हमारे पास में एक welding शुरू हो जाती है और यहाँ पर एज ए फिलर मटेरियल हम लोग जो यूज कर रहे हैं इलेक्ट्रोड, वो वहां पर पिघल के पूल में गिरता रहता है, ठीक है। और जो फ्लक्स की हम बात कर रहे हैं वो एज ए शील्ड काम करता है, तो हमारा जहां पर welding हो रही है वहां पर हमारा किसी तरह का ऑक्सीडेशन नहीं हो। तो ये हम बहुत डिटेल में आगे डिस्कस करने वाले हैं। तो फिलहाल हम सिर्फ इतनी ही बात करने वाले हैं कि electric arc welding electric current पर बेस्ड होती है, ठीक है। तो अब हम लेते हैं next category. The fourth type of welding is spot welding. तो देखिए बहुत ज़्यादा यूज होती है और स्पेशली ये शीट मेटल्स में यूज की जाती है। और शीट मेटल्स का जो थिकनेस है वो अप टू थर्टीन एम एम हो सकता है, जहां पर हम Spot welding यूज करें। तो हम आ, क्या करते हैं, दो हम इलेक्ट्रोड्स काम में लेते हैं, साथ ही साथ में वो जो इलेक्ट्रोड्स होते हैं वो मूवेबल होते हैं। तो एक को हम फिक्स कर देते हैं, एक को हम मूवेबल रखते हैं, जिससे हम प्रेशर क्रिएट करते हैं। तो हम उसके अंदर में क्या करते हैं, हाई एम्पियर का करंट फ्लो कराते हैं और लो वोल्टेज का। तो इससे क्या होता है, वहां पर जो पॉइंट है, दोनों जो इलेक्ट्रोड है उनके बीच में जो पॉइंट है और जहां पर शीट दोनों आपस में ओवरलैप कर रही है, वहां पर स्पॉट जो होता है, जो पर्टिकुलरली पॉइंट होता है, वहां पर मेल्टिंग पॉइंट आ जाता है। और वहां मेल्टिंग पॉइंट आने के कारण क्या होता है, दोनों में होमोजीनियस मिक्सचर बनता है और इसी वजह से हमारे पास में एक स्पॉट जो क्रिएट होता है वो हमारा वेल्ड हो जाता है, वहां से चिपक जाता है। तो इस तरह से हम Spot welding करते हैं। तो हम लोग बहुत ज्यादा जो हमारे ऑटोमोबाइल सेक्टर्स हैं जहां पर शीट मेटल बहुत ज्यादा काम में लेते हैं, वहां पर हम लोग Spot welding बहुत ज्यादा काम में लेते हैं। प्लस जहां पर भी हम शीट मेटल्स के प्रोडक्ट्स बनाते हैं, जैसे लोहे की चद्दरें हैं या बक्से हैं, तो इस तरह के कूलर्स हैं, इस तरह की जितनी भी एप्लीकेशन है वहां पर हम लोग Spot welding बहुत ज्यादा प्रेफर करते हैं। Okay, then the fifth type of welding is seam welding. तो देखिए seam welding is also a kind of spot welding, लेकिन इसमें हमने मॉडिफिकेशन क्या कर दिया कि स्पॉट में क्या होता था, हमारे को कुछ एक पॉइंट्स पे ही welding मिलती थी, तो एक पॉइंट के बाद जब हम दूसरा पॉइंट करते थे तो बीच में कुछ स्पेस खाली रह जाता था। तो हम नहीं चाहते मान लीजिए कि गैस लीक हो या कोई भी बीच में जो जॉइंट है वो किसी तरह से लीक करे, तो हम चाहते हैं कि वो जो welding है वो कंटिन्यूस हो। तो यहाँ पर हम क्या डिफरेंस करते हैं, यहाँ पर हम पॉइंट्स लेने के बजाय क्या करते हैं, दो व्हील्स ले लेते हैं ऊपर और नीचे, और वो जो व्हील्स होते हैं वही हमारे इलेक्ट्रोड्स होते हैं और वही प्रेशर क्रिएट करके रखते हैं। तो हमें जो जो भी शीट्स हैं जिनको ज्वाइन करना है तो हम उनको ओवरलैप करके और उसके बीच में से, उन दोनों व्हील्स के बीच में से निकालते हैं। तो होता यह है कि वहां पर भी आपका जो हाई एम्पियर का करंट होता है और लो वोल्टेज का जो करंट है वो उसमें से लगातार बह रहा होता है और उसकी वजह से क्या होता है, जो पर्टिकुलरली लाइन है वहां पर तो पॉइंट मिलता था, लेकिन यहाँ पे हमें लाइन, क्योंकि रोलर्स दोनों घूमते रहते हैं और उसके बीच में से शीट कंटिन्यूअसली चलती रहती है, तो एक लाइन पर क्या होता है हमारे को पूरी हीटिंग मिलती है और वहां पर एक मोल्टेड जोन जो मिलता है पॉइंट्स में वो हमारे को एक लाइन के रूप में ये welding देता है। तो लगातार ये लाइन चलती रहती है और लंबाई में, पूरी लंबाई में हमारे को क्या होता है वहां पर welding मिलती है। तो फायदा इससे ये हुआ कि जो स्पॉट्स में कहीं बीच बीच में जगह छूट रही थी Seam welding में वो खत्म हो गई है, तो वो लगातार सीमलेस है वो, तो बिल्कुल एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करके वो लगातार welding हो रही है और यहाँ पर हमें किसी भी तरह से लीक प्रूफ जॉइंट मिल रहा है, ठीक है। तो ये प्रोसेस से फायदा दूसरा ये हुआ कि ये बहुत फास्ट होता है, क्योंकि एक बार आपने फीड कर दिया तो वो लगातार उसको वेल्ड करता रहेगा और शीट आगे बढ़ती रहेगी। तो यदि हम इसको समझना चाहें तो ये बिल्कुल उसी तरह से जैसे हम लोग सिलाई मशीन से कपड़े को सिलते हैं, तो हम लोग बीच में कपड़े को एक दूसरे पे ओवरलैप करा के जैसे बीच में से निकालते हैं और सिलाई होती रहती है, बिल्कुल ठीक उसी तरह से Seam welding में भी ऊपर और नीचे रोलर्स चलते रहते हैं और बीच में से दो शीट्स ओवरलैप करके चलती रहती है और उसके नीचे जो पॉइंट है वहां पर हमारी लगातार welding होती रहती है। तो this is advance form of your seam welding. Okay, then the six type of welding is thermit welding. तो देखिए बहुत सारी ऐसी प्लेसेस होती हैं जहां पर इलेक्ट्रिक सप्लाई नहीं होती है, गैस सप्लाई नहीं होती है, तो वहां रिमोट एरियाज में हम लोग इसको स्पेशली यूज करते हैं। तो इसमें क्या होता है, हमारे पास में एक कॉनिकल टाइप का वेसल होता है और उसके अंदर में हमारी ब्रिक लाइनिंग रहती है। तो उसमें हम लोग क्या करते हैं, we add aluminium powder as well as iron oxide, और हम उन दोनों को क्या करते हैं उस वेसल के अंदर रखते हैं। And this mixture is heated by the furnace up to molten stage. तो उसको हम गर्म करते हैं और उसको पिघला देते हैं अप टू मोल्टन स्टेज। और उसके बाद देखेंगे तो हम उसके अंदर क्या होता है, एल्यूमिनियम जो होता है वो कन्वर्ट हो जाता है एल्यूमिनियम ऑक्साइड की फॉर्म में। और इस मोल्टन जो मेटल होता है हमारा, इसको हम क्या करते हैं, कैविटी में भरते हैं जहां भी हमें welding करनी है। तो उस कैविटी में हम भरने के बाद उसको ठंडा होने देते हैं और ठंडा होने के बाद में वो सॉलिडिफाई हो जाता है और सॉलिडिफाई होने के बाद वहां पर हमारी welding कंप्लीट हो जाती है। तो ये जो प्रोसेस होता है ये बहुत इकोनॉमिकल होता है, मतलब बहुत सस्ता पड़ता है हमको और फास्ट होता है, बहुत जल्दी होता है। तो इससे जो बनने वाला जो जॉइंट होता है वो मजबूत भी हमें काफी होता है। तो ये welding हम लोग thermit welding कहते हैं इसको। Okay, so the seven type of welding is tungsten inert arc welding. So in this process we have a electrode which is hold in electrode holder and this electrode holder exhibits some kind of gases from it. तो जो इलेक्ट्रोड है वो इलेक्ट्रोड होल्डर के अंदर में होल्ड होता है, साथ ही साथ जो इलेक्ट्रोड होल्डर है उसमें से लगातार इनर्ट गैसेस फ्लो होती रहती हैं। तो इससे हमें क्या फायदा होता है कि जब welding हम कर रहे होते हैं तो वहां पर जो मोल्टन जोन होता है वो ऑक्सीजन के संपर्क में नहीं आए, जिससे हमें ये फायदा होता है कि ऑक्सीडेशन वहां नहीं होता है। यदि ऑक्सीडेशन वहां पर होगा तो हमारा जो welding है वो क्या होगा, वीकर हो जाएगा और जल्दी टूट सकता है। तो ये जो जोन है ये बनाने के लिए हम लोग इनर्ट गैस लगातार उसमें से फ्लो कराते रहते हैं वाइल डूइंग welding. और जब हमारी welding हो जाती है तो हम लोग साथ ही साथ में उसमें से एयर या वाटर जेट स्प्रे करते हैं जिससे कि कूलिंग भी वहां पर जल्दी से जल्दी हो सके। तो ये जो प्रोसेस है ये काफी ड्यूरेबल है और काफी ज्यादा प्रोडक्शन में काम में लिया जाता है और ये दोनों टाइप का हो सकता है, it may be continuous type और इंटरमिटेंट टाइप, लगातार भी कर सकते हैं और रुक रुक करके भी इसमें से welding कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें इस टाइप की जो welding होती है इसके अंदर में फिलर मेटल हम लोग यूज नहीं करते बिल्कुल भी, और सिर्फ इलेक्ट्रोड ही हम यूज करते हैं। तो जनरली इस तरह की जो welding होती है टंगस्टन इनर्ट आर्क welding, ये हम लोग एल्यूमिनियम अलॉय को ज्वाइन करने के लिए यूज करते हैं, साथ ही साथ कॉपर एलॉयज को आप यूज कर सकते हैं, मैग्नीशियम एलॉयज या फिर आप निकल एलॉय जो होते हैं उसमें भी इस तरह की, की welding जो है प्रोसेस को यूज कर सकते हैं, ठीक है। So the next type of welding is metal inert gas welding. तो ये भी कुछ हद तक टंगस्टन इनर्ट आर्क welding के जैसी होती है, लेकिन इसमें जो डिफरेंस होता है वो क्या होता है कि वहां पर तो हम जो इलेक्ट्रोड होता है वो फिक्स लेते हैं, एक ही इलेक्ट्रोड उसमें होल्ड रहता है, लेकिन यहाँ पर इलेक्ट्रोड जो फिक्स नहीं होता है, वहां पर वायर फॉर्म में इलेक्ट्रोड होता है। तो ये जो वायर होता है वो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन होल्डर से लगातार निकलता रहता है और पीछे एक मोटर लगी होती है जो क्या करती है, इस जो वायर होता है इसको लगातार आगे भेजती रहती है। तो जैसे जैसे हम जिस स्पीड से welding करते हैं उसी स्पीड से हमारे पास में क्या होता है, वायर बाहर निकलता रहता है। तो हम तेज welding करेंगे तो मोटर तेज चलेगी और ज्यादा वायर बाहर निकलेगा, क्योंकि हमें लगातार ज्यादा इलेक्ट्रोड की जरूरत है वहां पर फिलर मटेरियल के रूप में। और इसी तरह से हम धीरे करेंगे तो हमारी मोटर धीरे चलेगी। साथ ही साथ में इसमें एक फायदा ये होता है कि जो इलेक्ट्रोड होल्डर है वहां से अगेन जो इनर्ट गैस है वो रिलीज होती रहती है, तो अगेन यहाँ पर हम लोग उससे बच जाते हैं कि ऑक्सीडेशन नहीं होता हमारे welding जो जोन है वहां पर। तो हमारे को यहाँ पर कंटिन्यूअस इलेक्ट्रोड मिलता है, साथ ही साथ इनर्ट गैस मिलती है, और ये भी हमारे लिए काफी इंडस्ट्रियल ओरिएंटेड है, बहुत ज्यादा काम में ली जाती है। And this kind of welding can be employed for alloy steels. तो ज्यादातर हम लोग जो लो एलॉय स्टील्स होती हैं उसमें इसको काम में लेते हैं, साथ ही साथ एल्यूमिनियम एलॉय में काम में लेते हैं, मैग्नीशियम एलॉय में और कॉपर एलॉयज में। तो इन सब जगह की जो वेल्डिंग्स हैं वहां पर हम लोग मेटल इनर्ट gas welding काम में लेते हैं। Okay, then the next one is CO2 MIG welding. तो अभी हमने बात करी थी MIG welding की, that is metal inert gas welding. तो यही CO2 MIG welding भी कहलाती है। और CO2 MIG welding में स्पेशल बात ये होती है कि एज अ इनर्ट गैस हम लोग CO2 को रिलीज करते हैं। ओके, तो CO2 में भी आ, आपके पास में एक क्या होता है, कंटिन्यूअसली एक जोन बन जाता है जहां से कि वो ऑक्सीडेशन को रोकता है, और जो इलेक्ट्रोड होता है वो इस केस में क्या होता है, हमारा कोटेड होता है। और जैसे हमने बात करी थी मिग के अंदर में मेटल इनर्ट gas welding में लगातार इलेक्ट्रोड जो आपका है वो निकलता रहता है, इसी तरह से जो CO2 MIG welding है उसमें भी इलेक्ट्रोड लगातार वायर के फॉर्म में निकलता रहता है। और ये जो welding होती है ये फास्टेस्ट welding होती है, बहुत तेज welding होती है। और इसमें एक अच्छी बात ये और होती है कि इसमें आपको कोई इनिशियल प्रिपरेशन नहीं करनी पड़ती है। मतलब जो जॉइंट्स आप बना रहे हैं, आप कोई भी दो मेटल पीसेस को पास में रखिए और जॉइनिंग शुरू कर दीजिए। उसके लिए आपको पहले से उसका, उसको घिसना, फाइलिंग करना, उसको साफ करना, ये सब की जरूरत नहीं होती, आप डायरेक्टली इसको यूज कर सकते हैं। और इससे जो मिलने वाला welding जॉइंट है वो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मिलता है हमको। Okay, so we we can use CO2 MIG welding for industrial purpose also.
So the last type of welding is plasma arc welding. तो प्लाज्मा आर्क welding में हम क्या करते हैं, in this process we can use different gases mixtures like argon, hydrogen, helium, और इन मिक्सचर्स को हम क्या करते हैं, लगातार जो इलेक्ट्रिक आर्क है उसमें से पास करते हैं so that it get ionized. तो जैसे हीट अप होगी वो आयोनाइज हो जाएगी। This is called to be as plasma and it is pass through welding torch, और हम लोग इसी को प्लाज्मा बोलते हैं जिसको हम welding टॉर्च से भेजते हैं। तो इसमें क्या होता है, जो दो पीसेस होते हैं जिनको हमें ज्वाइन करना है उसको हम इस प्लाज्मा के थ्रू हीटेड अप करते हैं, और जो इलेक्ट्रोड काम में लेते हैं वो हम लोग टंगस्टन इलेक्ट्रोड काम में लेते हैं एज ए फिलर मटेरियल इसके अंदर में, ठीक है। और जो कूलिंग के लिए हम लोग काम में लेते हैं वो हम लोग वाटर जेट इसके थ्रू लगातार, अ, भेजते रहते हैं जिससे कि वो जल्दी कूल हो जाए। तो ये जो प्लाज्मा welding है ये बहुत, अ, इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन है। साथ ही साथ इसमें सिर्फ welding ही नहीं, हम लोग क्या करते हैं इसे एज ए कटर भी यूज करते हैं। तो प्लाज्मा कटिंग के लिए भी हम लोग इसको यूज कर सकते हैं। So this is all about different types of welding, uh, methods, और हम आगे के सेशंस में इनमें से दो या तीन methods like electric arc welding, gas welding को बहुत डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियोस में, तो आप देखते रहिएगा।
So I hope all of you have seen the complete video और आप लोगों को इसमें से काफ़ी चीज़ें समझ में आई होंगी, और फिर भी यदि कुछ चीज़ आपको नहीं समझ में आई तो आप कमेंट सेक्शन में डिटेल में लिख सकते हैं। और हम इन, अ, जितनी भी वेल्डिंग्स पढ़ी हैं हम इनको और डिटेल में आगे फ्यूचर में डिस्कस करेंगे अलग-अलग वीडियोस के थ्रू। बाकी आज के लिए इतना ही। Thank you so much for being with me.